हेलो व्यूवर्स, आप ये देख सकते हैं प्यारा सा pedilanthus जिसे devil's backbone भी कहा जाता है। आज हम इस पौधे के बारे में जानेंगे, किस तरह से हम इस पौधे को लंबे समय तक अपने घर में रख सकते हैं, किस तरह से इसकी रखरखाव करनी है, आज हम इसके बारे में बात करेंगे। इसको devil's backbone भी कहा जाता है, बट I don't know इसको डेविल बैकबोन क्यों कहा जाता है। Devil is not a right word for this plant. बहुत ही प्यारा पौधा है, बिगनर्स के लिए तो बहुत ही परफेक्ट पौधा है। तो आइए आज हम इस पौधे के बारे में जानते हैं।
तो व्यूवर्स आप देख सकते हैं ये devil's backbone, इसको devil's backbone मैंने जितना रिसर्च किया है, कहते हैं कि इसकी स्टेम की शेप जैसे उस पर रिक्स बने होते हैं, धारियाँ बनी हुई होती हैं, उसके वजह से इस प्यारे से पौधे को devil's backbone का नाम दे दिया गया है। पर बिगनर्स के लिए ये पौधा बहुत ही अच्छा है, बहुत ही इजी टू प्रोपगेट है, बहुत ही इजी टू केयर है। मैंने इस पौधे को लगभग 25 से 30 दिन पहले इसको अपने घर में लगाया था और आप देख सकते हैं कितने अच्छे से चल गया है। इसकी मैंने कुछ कटिंग्स लगाई थी और इसको मैंने जड़ से ही अलग करके लगाया था। तो मैंने ट्राई करके देखने की कोशिश की थी कि कौन सा सक्सेसफुल वे है। तो 100% श्योर रहने के लिए मैंने इसे रूट के साथ निकालकर इस गमले में लगाया और साथ ही कुछ कटिंग्स भी लगाई। गमले में लगाने के समय हमने गमले में नॉर्मल गार्डन की मिट्टी यूज़ की। अगर आपके घर के आसपास की जो मिट्टी है वो बहुत ज़्यादा चिकनी है तो उसमें थोड़ा सैंड मिलाकर उसका प्रोपोर्शन ठीक कर ले, क्योंकि इसके लिए थोड़ा सा वेल ड्रेन्ड सॉइल हो तो बेटर है। अब ये जो जड़ आप देख रहे हैं इसे मैंने कुछ टाइम पहले अपने गार्डन में इसी गमले में लगाया था और इसमें आप देख सकते हैं कितने अच्छे से इसमें रूट्स आनी शुरू हो गई हैं। साथ ही मैं ये एक दूसरी वैरायटी लेके आई हूँ जिसके पत्ते एकदम ग्रीन हैं और इसमें थोड़ी जड़ भी है, तो इसे भी मैं साथ में लगा दूँगी। वैसे तो ये पौधा बिल्कुल लो मेंटेनेंस वाला पौधा है, इसकी आपको बहुत ज़्यादा फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। बस आप जब इसको प्रोपगेट करें तो इंश्योर करें कि इसे आप डायरेक्ट सनलाइट में, डायरेक्ट धूप में एक्सपोज ना करें। इसे ऐसी जगह में रखें जहाँ पर और भी खूब सारे पौधे हों और वहाँ पर छाए में रखें। इनडायरेक्ट सनलाइट इसे मिले शेड के अंदर। इसी तरह मैंने इस गमले में इस पौधे की कुछ कटिंग्स लगाई थी और आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से चल गया है और इसमें नई ब्रांचेस भी आने लग गई हैं। मैंने 2 दिन पहले ये दूसरी वैरायटी की कटिंग लगाई है, तो इसे अभी मैं एक हफ्ते तक ऑब्जर्वेशन में रखूँगी, बट I am sure ये भी अच्छे से चल ही जाएगा। तो इस पौधे को प्रोपगेट करना तो बहुत ही आसान है, कहीं से भी आप इसकी कोई भी कटिंग ले आएँ और उस कटिंग के थ्रू इस पौधे को प्रोपगेट कर लें।
एक बात आपने ध्यान रखनी है, जब आप कटिंग निकालें तो कटिंग निकालते समय इसकी ये जो ऊपर की टिप होती है जहाँ से ये पौधा ग्रो करता है, ये टिप ज़रूर होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि बीच में से कोई भी पार्ट आप तोड़ के स्टेम लगा दें। इंश्योर करें कि इसकी ऊपर की टिप ज़रूर हो। तो ये तो बात हो गई इसकी प्रोपगेशन की। और इस पौधे की सॉइल तो वेल ड्रेन्ड होनी ही चाहिए, जिससे कि एक्स्ट्रा वाटर निकल जाए, पानी में ये पौधा बहुत ज़्यादा देर तक खड़ा ना रहे। तो आपको इसका ड्रेनेज चेक कर लेना है और सॉइल आपकी वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए। अगर आपके आसपास के एरिया में सॉइल बहुत ज़्यादा क्लेई है, चिकनी है, तो आप उसमें थोड़ा सा सैंड मिक्स करके उसको ठीक कर लें। चाहें तो उसमें एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट भी मिला सकते हैं। तो इस तरह से आपका बढ़िया सा एक सॉइल मिक्स तैयार हो जाएगा, जो इस पौधे के लिए एकदम आइडियल रहेगा। तो ये बात हो गई इसकी सॉइल की। अब इस पौधे को पानी कैसे देना है? सितंबर के मंथ में अभी भी दिल्ली एनसीआर रीजन में बहुत गर्मी पड़ रही है और बहुत ही तेज़ धूप निकलती है। तो आजकल क्योंकि धूप बहुत ज़्यादा है, गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो मैं इसे लगभग डेली ही पानी दे देती हूँ। अब लेकिन आप पानी देते समय थोड़ा सा मिट्टी को ज़रूर से चेक कर लें। अगर आपकी मिट्टी अभी भी गीली है तो आप एक दिन छोड़कर भी पानी दे सकते हैं, पर इसकी पत्तियों पर पानी ज़रूर स्प्रे करें डेली, इससे पत्तियां आपकी फ्रेश बनी रहेंगी। अब इस प्यारे से पौधे को आप इंडोर आउटडोर दोनों जगह पे रखकर एंजॉय कर सकते हो। इंडोर रखते समय आप ऐसी लोकेशन पे रखें जहां पर इसे इनडायरेक्ट सनलाइट और खुली हवा मिलती रहे। आउटडोर में भी आप ऐसी ही जगह देखें जहां एकदम डायरेक्ट सनलाइट ना आती हो, छन कर इनडायरेक्ट सनलाइट मिले तो इस पौधे के लिए ठीक रहेगा। अगर आप इसे डायरेक्ट सनलाइट में रखेंगे तो इसकी पत्तियां छोटी हो जाती हैं, कर्ल हो जाती हैं, और अगर आप इसे छाया में रखेंगे तो इसकी पत्तियां एकदम खुली खुली रहेंगी। सनलाइट का इस पौधे की पत्तियों के वेरिएशन पे भी काफ़ी फ़र्क पड़ता है। जितना ये पत्तियां सनलाइट में ज़्यादा एक्सपोज होंगी उतना ही ये ज़्यादा सफ़ेद होंगी। कई बार तो ये पिंकिश भी हो जाती हैं। पर अगर ये पौधा शेड में रखा रहेगा तो इसकी पत्तियों का ये जो वेरिएशन है ये लाइट ग्रीन होने लगता है। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि ये ऊपर की जो पत्तियां हैं जिसमें ये वाइट वेरिएशन ज़्यादा है, ये डायरेक्ट सनलाइट में एक्सपोज्ड हैं, तो इन पे डायरेक्ट सनलाइट पड़ता है और इसलिए इनका ये जो वेरिएशन है ये ज़्यादा दिखाई दे रहा है। और ये जो अंदर की पत्तियां हैं इन पर इनडायरेक्ट सनलाइट पड़ता है, डायरेक्ट सनलाइट नहीं पड़ता है, तो इसलिए इनका जो ये वेरिगेटेड पार्ट है इसे आप देख सकते हैं ये लाइटिश ग्रीन होता जा रहा है। तो सनलाइट का इनकी पत्तियों पे काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ता है। विंटर्स में कई लोग बोलते हैं कि पत्तियां झड़ जाती हैं, पीली हो जाती हैं, तो जनरली विंटर्स में ये पौधे कई बारी पत्तियां इनकी झड़ती ही हैं, तो इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। जैसे ही मौसम बदलेगा, फरवरी मार्च आते आते इनमें नई पत्तियां आने लगती हैं। विंटर्स में आप थोड़ा पानी का भी ख्याल रखें। कई बारी हम ओवर वाटरिंग कर देते हैं, इसकी वजह से भी पत्तियां पीली होकर झड़ने लगती हैं। तो पानी डालते समय आप एक बार मिट्टी ज़रूर चेक कर लें, अगर आपको ये सूखी लगे तभी पानी दें।
इस पौधे में वैसे तो पेस्ट की समस्या मैंने कभी ऑब्जर्व करी नहीं, पर फिर भी कई बारी गर्मियों में और बरसात के मौसम में मिलीबग का अटैक हो जाता है। तो प्रिवेंशन के लिए आप हर 20 से 25 दिनों के अंतराल पर नीम ऑयल का छिड़काव कर सकते हैं। एक ध्यान देने वाली बात है कि इस पौधे की स्टेम्स को अगर आप कटिंग के लिए निकाल रहे हैं तो आप देखेंगे कि स्टेम्स में से वाइट कलर का सैप निकलता है। ये जो सैप होता है ये थोड़ा पॉइजनस होता है। तो जब भी आप इस पौधे पर काम करें तो काम करने के बाद हाथ अच्छे से ज़रूर से धो लें। तो आज का वीडियो pedilanthus plant के ऊपर डेडिकेटेड था। अगर आपने भी ये प्यारा सा पौधा अपने घर में रखा हुआ है तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं, और अगर आप कोई समस्या, कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो उसे भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye as of now.